जिनको पानी पढ़ने की सपन्दोश की बीमारी है या तकलीफ है या अनिद्रा है जिनको नीद अच्छी नहीं आती वे आत उपर करो नीद अच्छी नहीं आती तुम मैं बताता हूँ इस चाय के जगा पर आमला चुरन जितना चुरन उतनी मिश्री मिला दो वो पैकेट यहां भी मिलेगा तुम घर में भी बना सकते हूँ दस पंद्रा ग्राम आमला मिश्री का चुरन पानी के गोल में बना कर आदी चम्मट अर्था दो ग्राम उसमें हल्दी का दो प्यो सुबे सुब पियो सपन्दोश की विमारी होगी पानी पढ़ने की विमारी होगी शरी पर खिल भी लोगे सब ठीक हो जाएं सर्दी में गुनगुना पानी गर्मी में साधा पानी अगर चाय का मजा लेना है तो गरम पानी में बना के पिए शर्बत का मजा लेना है तो ठंदे पानी में डाड़ी की डाड़ी बावा का बावा स्वास्ते का स्वास्ते और मजे कमा जाओ आमला चुरन का एक पप पानी डाल के गोद बना के पिया बच्चों को दांत आते हैं दांत निकलते हैं उस समय जा तो जुलाव हो जाते हैं पेशी सो जाते हैं तो खजूर और शहिद ठैट कर मिला कर अच्छी तरह से खूब रगड रगड के दिन में दो तीन बार चटा दे रे एक एक चमच बच्चों के दोस्त पेची सब ठीक हो जाएंगे सरदी बच्चों की और बच्चे नहीं कर सकते हैं तो पचास क्राम लस्षन तो पचास क्राम शहिद पियोर दस क्राम लस्षन कोट के चत्मी बना दे बच्चों को एक एक दो दो क्राम जैसे बच्चे बड़ी ठीक उमर के तो पांच क्राम बड़ी उमर वाला बेक्टी हो पुरुष पूरी उमर वाला तो दस क्राम जितना छोटा उतना कम सुबह शाम चटाओ बच्चों को सद्धी लगने से जो बीमारियां होती है नाग बैटे आदी आदी उस सब ठीक हो जाएगा जिसके बाल जहरते हूं तो गाजर प्याज और हरा दनिया कमिला का सलाथ भाए बाल जहरने बंदो जाएगे फास्थोर्स बाल जहरने को रोकता है खजूर में भी हुआ है अभी तो कई मरीजों को टाटा होस्पिटल में से लाँ इलाज बोले हम ठीक में होगा ये बलड थैंसर हो गया प्यल गया अब ले जाओगा तो महाई को विचारे को अभी मरी ऐसी इस्थिती में बुजरात के थे तो वहीं से पसार होना था जिस बेहात में गाना था तो वो ले चनव आश्रम में तो बापू का दर्शन करा दे गा है उसको उठा के ले आए मैं कहा क्यों उठा के ले आए वो ले इसको कैंसर है अब ताटा होस्पिटल से केस रिजेक्ट हो गया थेल है केस तो तर्शन करा के ले जाते मैं कहा नहीं ले जाओ हमारे नीता वईद्य है उससे मिलो नीता वईद्य ने बता दिया कि बासी मूँ दस से बारा मिली ग्राम गोजहरन दस बारा मिली ग्राम पानी मिलाके बासी मूँ जैसे कुला का तो जैसे मूँ में गुमाके पी ले वे और बीस ग्राम तुलसी का रस बीस ग्राम तुलसी का रस और पचास ग्राम ताजा दही दो पैर और शाम उसने इलाज बता दिया और वज्र रसायन दे दी, आदे आदी गोली लेना कभी एक गोली, मैं आपको बिलकुल व्यास पीट पर सची बात बताता हूँ, कुछ महनों के बाद एक माई आई, बुले बापु मुझे पैचाना, कुछ ने गुजराती में बोला, बापु मने ओर्खी, मैं कहन नहीं, मने कुछ उठा के आये थे, ताटा होस्पिटल वालों ने बोला भी अच्सा नहीं होगा, मैरे को कैंसल था, लेकिनो नीता बेन के पास ले गए, दवाई दिया, और मेरा कैंसल कैंसल हो गया, अभी मैं ठीक हो गया, अज़िक हो गया, तो देहाती बाई थी, कैंसल नहीं बोल बाती दी, उसने बिवकुल कैंसल ही बोला, मेरे को कैंसल था, टाटा होस्पिटल वालों ने जवाब दे रिया था, मुझे राती में बढ़ा, अभी देख में ठीक हो गया,